नमस्कार दोस्तों तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं कोशिका से संबंधित जो जीवन की आधारभूत इकाई होती है कोशिका, उससे संबंधित आने वाले Exam में काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न। वीडियो या लंबा हो सकता है, लेकिन ये आपके Exam के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें और अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस चैनल को लाइक करें और इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी साथ ही साथ कर लें। साथ ही बेल दबा के नोटिफिकेशन ऑन कर दें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होते रहें। ठीक है, तो आइए हम लोग देखते हैं यह वीडियो विज्ञान पे आधारित है। ठीक है, पहला प्रश्न है,
लाल बटन को दबाएँ और सब्सक्राइब करें हमारे इस YouTube चैनल को और इस बगल वाली घंटी को बजा दीजिए और हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए। और।
कोशिकाओं की आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? तो इसका जो उत्तर है यह हो जाएगा आपका ब, लाइसोसोम। ठीक है, लाइसोसोम जो है यह आत्महत्या की थैली कहते हैं इसे कोशिका की। तो ये जो लाइसोसोम होता है इसमें विभिन्न हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स भरे होते हैं। इस इनका मुख्य कार्य भोजन का पाचन होता है। जब यह फट जाती है तो कोशिका को नष्ट कर देती है, इसलिए इसे कोशिका की आत्महत्या की थैली भी कहते हैं। और यह मुख्यतः जंतु कोशिकाओं में पाई जाती है। यह कोशिकाओं में अवशिष्ट पदार्थों का अवशोषण कर देता है। ठीक है, और दूसरा जो प्रश्न है <clears throat> वह प्रोटीन संश्लेषण का प्लेटफार्म किसे कहते हैं? इसका जो उत्तर हो जाएगा आपका यह हो जाएगा राइबोसोम। ठीक है, राइबोसोम। तो ये राइबोसोम क्या होता है इसको मैं बता देता हूँ। यह प्रोटीन का निर्माण करता है राइबोसोम, इसलिए इसे प्रोटीन संश्लेषण का प्लेटफार्म भी कहते हैं। ठीक है, अगला जो प्रश्न है तीन नंबर ये है, इनमें से कौन सा कोशिका विभाजन में सहायता करता है? ये जो चार ऑप्शन दिए हैं इसमें से कौन सा कोशिका विभाजन में सहायता करता है? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ये हो जाएगा सेंट्रोसोम। ठीक है, सेंट्रोसोम जो होता है वो कोशिका विभाजन का कार्य करता है। और ये सेंट्रोसोम जो होता है इसको बता दें यह केवल जंतु कोशिकाओं में पाया जाता है तथा इसका मुख्य कार्य कोशिका विभाजन में सहायता करना होता है, सेंट्रोसोम का काम। ठीक है, और चार नंबर जो प्रश्न है उसको देखते हैं, कोशिकाओं की ट्रैफिक पुलिस किसे कहा जाता है? तो कोशिकाओं की ट्रैफिक पुलिस पूछा है तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ए, उसमें होता है गोल्जी बॉडी। ठीक है, ट्रैफिक पुलिस गोल्जी बॉडी को कहते हैं कोशिकाओं की। और जो गोल्जी बॉडी क्या होता है, गाल्जी बॉडी इसका मुख्य कार्य वसा का संचय करना और स्वस्रावण करना है, इसलिए इसे कोशिका का ट्रैफिक पुलिस कहा जाता है। पाँच नंबर प्रश्न है, प्रकृति की सबसे बड़ी कोशिका किसके अंदर होती है? तो इसका जो उत्तर है वह है बी, शुतुरमुर्ग का अंडा, ठीक है, इसका सबसे बड़ी कोशिका होती है, ठीक है, इसके अंदर शुतुरमुर्ग के अंडे में जो होता है 170 गुणे 155, ठीक है। सबसे छोटी कोशिका प्लूरोनियोनिया होती है, कौन सी? प्लूरोनियोनिया। तथा सबसे लंबी कोशिका जो होती है तंत्रिका, यह होती का कोशिका तंत्रिका होती है न्यूरॉन, ठीक है। इसमें है सबसे छोटी जो होती है वह प्लूरोनिया और सबसे बड़ी लंबी कोशिका जो होती है वह होती है न्यूरॉन। अगला जो प्रश्न है छह नंबर, निम्न में से कौन सा अवयव कोशिकाओं में नहीं हो पाया जाता है? तो जो अवयव नहीं पाया जाता है कोशिकाओं में वह है इन चारों में से सोडियम नहीं पाया जाता है, ठीक है, क्योंकि देखिए जिस <clears throat> सोडियम जो है यह कोशिकाओं में निम्न अवयव पाए जाते हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा जो होता है इसमें सर्वाधिक जो मात्रा होती है इसमें जल की होती है, ठीक है, और सोडियम बिल्कुल नहीं पाया जाता है किसमें, अवयव कोशिकाओं में। तो सबसे ज़्यादा बता देता हूँ कौन कौन सी पाई जाती हैं। सबसे ज़्यादा होता है अवयव कोशिका मात्रा में सर्वाधिक जल होता है जो होता है पचहत्तर से पचासी प्रतिशत, और जो प्रोटीन होता है वह नौ से बारह प्रतिशत के बीच होता है, और कार्बोहाइड्रेट जो होता है वह दो प्रतिशत के बीच होता है, और वसा जो होता है वह दो से तीन प्रतिशत के बीच में होता है, और डीएनए जो होता है जीरो पॉइंट फोर परसेंट के करीब होता है, और आरएनए जो होता है वह होता है जीरो पॉइंट सेवन प्रतिशत के करीब। अगला जो होता है कार्बनिक पदार्थ जो होता है वह होता है जीरो पॉइंट फाइव फोर प्रतिशत के करीब। अगला जो होता है अकार्बनिक पदार्थ, यह होता है वन पॉइंट फाइव प्रतिशत के करीब, ठीक है। इतने होते हैं कोशिकाओं में अवयव जो पाए जाते हैं, सोडियम नहीं होता है, ठीक है। अब सात नंबर जो प्रश्न है उसको देखते हैं। सात नंबर प्रश्न है, कोशिकाओं में निम्न में से कौन सा तत्व पाया जाता है? ठीक है, ये जो चार विकल्प दिए गए हैं, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, सोडियम और उपरोक्त सभी, तो इसमें से जो पूछा है तो इसमें से सारे मतलब इसका उत्तर हो जाएगा डी सही, उपरोक्त सभी, क्योंकि हाइड्रोजन पाया जाता होता है, ऑक्सीजन और सोडियम, ठीक है। जैसे कि आपको मैं बता देता हूँ कि कोशिकाओं में विभिन्न तत्व जो पाए जाते हैं उसकी जो मात्रा होती है वो कितना होता है, ठीक है। जो ऑक्सीजन की जो मात्रा होती है इसमें वो पैंसठ प्रतिशत होती है, कार्बन की मात्रा जो होती है वह अठारह प्रतिशत होती है, हाइड्रोजन जो मात्रा होती है वह दस प्रतिशत होती है, और नाइट्रोजन की जो मात्रा होती है, नाइट्रोजन होता है टू पॉइंट फाइव परसेंट, कैल्शियम जो होता है जीरो पॉइंट वन फाइव प्रतिशत, और सोडियम जो होता है वह होता है दो प्रतिशत के करीब, ठीक है। और नोट में जो बता दूं आपको, कोशिका के अध्ययन को हम कोशिका विज्ञान कहते हैं, ठीक है। कोशिका विज्ञान कोशिका अध्ययन को कहा जाता है। आठ नंबर प्रश्न को देखते हैं हम लोग।
कोशिका विभाजन की प्रक्रिया की जानकारी सर्वप्रथम किसने दी थी? ठीक है, तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ए, विरचाऊ। विरचाऊ ने दिया था सन 1855 में। ठीक है, विरचाऊ ने 1855 में दिया था। अगला जो प्रश्न है नौ नंबर, कोशिकाओं का डायरेक्टर एंड कंट्रोलर किसे कहा जाता है? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा अ, केंद्रक को। ठीक है, केंद्रक को डायरेक्टर और कंट्रोलर कहा जाता है कोशिकाओं का। अब जो केंद्रक होता है, यह केंद्र की खोज 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। यह कोशिकाओं के बीच में स्थित होता है। यह कोशिकाओं के बीच में स्थित होता है तथा कोशिकाओं के सभी कार्यों पर नियंत्रण रखता है। केंद्रक छिद्रयुक्त झिल्ली से घिरा होता है जिसे केंद्र झिल्ली कहते हैं। केंद्रक के दो भाग होते हैं, पहला होता है केंद्रिका, दूसरा होता है केंद्रिका द्रव। ठीक है, केंद्रिका, केंद्रक के दो भाग, केंद्रिका और केंद्रक द्रव। अगला जो प्रश्न दस नंबर वह है कोशिका विभाजन के कितने प्रकार होते हैं? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ब। ठीक है, कोशिका विभाजन के तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन से प्रकार होते हैं? वह होते हैं असूत्री, और दूसरा होता है समसूत्री, और जो तीसरा होता है वो होता है अर्धसूत्री विभाजन। ठीक है, असूत्री, समसूत्री और अर्धसूत्री विभाजन, ये तीनों होते हैं। ग्यारह नंबर जो प्रश्न है, निम्न में से किसमें असूत्री विभाजन होता है? ठीक है, तो जो असूत्री विभाजन होता है निम्न में से उसको पूछा गया है। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा सभी, शैवाल में भी होता है, अमीबा भी होता है और नील हरित में भी होता है। ठीक है, तो उपरोक्त सभी में हो जाएगा इसका उत्तर। जैसे कि जीवाणुओं, नील हरित, शैवाल, ईस्ट, अमीबा तथा कुछ अन्य प्रोजो प्रोटोजोआ आदि जिसमें अविकसित कोशिकाएं होती हैं उनमें असूत्री विभाजन होता है। ठीक है, जिनमें अविकसित कोशिकाएं होती है उनमें असूत्री विभाजन होता है। बारह नंबर प्रश्न देखते हैं। बारह नंबर प्रश्न है, समसूत्री कोशिका विभाजन की खोज किसने की थी? ठीक है, समसूत्री कोशिका विभाजन की जो खोज हुआ था उसने किया था। ऑप्शन हो जाएगा ब। ब में वाटर फ्लेमिंग ने इसके खोज किया था अठारह सौ बयासी ईस्वी में। ठीक है, और वाटर फ्लेमिंग द्वारा ही कोशिका के इस विभाजन को समसूत्री नाम दिया गया था। ठीक है, वाटर फ्लेमिंग के द्वारा समसूत्री नाम दिया गया था। तेरह नंबर प्रश्न है, समसूत्री विभाजन कौन सी कोशिकाओं में होता है? समसूत्री विभाजन जो पूछा है कौन सी कोशिकाओं में होता है, तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ए, कायिक कोशिकाओं में होता है। ठीक है, समसूत्री विभाजन। चौदह नंबर जो प्रश्न है वह है, समसूत्री विभाजन कितने अवस्थाओं में संपन्न होता है? तो इसका जो उत्तर होगा ब, पाँच अवस्थाओं में संपन्न होता है, ठीक है। कौन कौन सी अवस्थाएँ हैं ये? ये होती है समसूत्री विभाजन, इंटरफेज, दूसरा होता है प्रोफेज, तीसरा होता है मेटाफेज और चौथा होता है एनाफेज तथा पांचवा होता है टेलोफेज जैसी अवस्थाओं में संपन्न होता है ये, ठीक है। पांचों फेज हैं। पंद्रह नंबर प्रश्न है, दो कोशिकाओं विभाजन के बीच की वह अवधि जिसमें कोशिका स्वयं को विभाजन के लिए तैयार करती है उसे क्या कहते हैं? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा आपका इंटरफेज, ठीक है, इसे हम कहते हैं इंटरफेज, ठीक है। और अगला जो प्रश्न है सोलह नंबर, उसको हम देखते हैं। कोशिका विभाजन की प्रथम अवस्था कौन सी है जिसके अंतः केंद्र विलुप्त हो जाता है? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा बी सही है इसका, जिसका अंतः केंद्र विलुप्त हो जाता है वह है प्रोफेज, ठीक है। प्रोफेज जो होता है, प्रोफेज विभाजन की प्रथम अवस्था है, ठीक है, तथा गुणसूत्र गुणसूत्र मध्य रेखा पर मेटाफेज में आते हैं। एनाफेज सबसे कम अवधि दो से तीन मिनट में संपन्न होने वाली अवस्था है। इसमें क्रोमेटिड यूवी या एल की आकृति ले लेते हैं तथा समसूत्री विभाजन की अंतिम अवस्था टेलोफेज से होती है, ठीक है। अगला जो प्रश्न है सत्रह नंबर, वह है समसूत्री विभाजन के परिणाम स्वरूप एक जनक कोशिका से कितनी संतति कोशिकाओं का जन्म होता है? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ए, दो, ठीक है, दो संताओं का जन्म होता है। जैसे समसूत्री विभाजन के परिणाम स्वरूप बने प्रत्येक संतति कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या जनक कोशिका के समान ही होती है, ठीक है। अठारह नंबर प्रश्न है, शरीर में नवीन कोशिकाओं का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा समसूत्री विभाजन के द्वारा होता है, ठीक है। समसूत्री विभाजन उत्तर सही है। समसूत्री विभाजन के कारण जीवों में वृद्धि एवं विकास होता है। कुछ सूक्ष्म जीवों में इसी विभाजन के द्वारा अलैंगिक प्रजनन की प्रक्रिया होती है, ठीक है। अलैंगिक प्रजनन की प्रक्रिया भी इसी के द्वारा होता है। और समसूत्री विभाजन द्वारा शरीर में नवीन कोशिकाओं का निर्माण होता है। नवीन कोशिकाओं का निर्माण समसूत्री विभाजन द्वारा। इस प्रकार शरीर की मरम्मत होती है एवं घाव भरते हैं। अब उन्नीस नंबर प्रश्न है, अर्धसूत्री विभाजन की खोज किसने की थी? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा वीजमैन ने, ठीक है, वीजमैन ने अर्धसूत्री विभाजन खोज किया था। अब वीजमैन जो थे अर्धसूत्री विभाजन को न्यूनकारी विभाजन भी कहते हैं। इस विभाजन का नाम 1905 ईस्वी में फार्मर तथा मुरे ने रखा था तथा अर्धसूत्री विभाजन की खोज सर्वप्रथम वीजमैन द्वारा की गई तथा इसका सर्वप्रथम विस्तृत अध्ययन अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में स्ट्रासबर्गर ने किया था। और बीस नंबर प्रश्न है, अर्धसूत्री विभाजन की कितनी अवस्थाएं होती है? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा अ, इस, इसकी होती हैं दो अवस्थाएं होती हैं। पहला अर्धसूत्री विभाजन की जो दो अवस्थाएं हैं उसमें से पहला है, पहला होता है अर्धसूत्री, हाँ, दूसरा यह विभाजन सिर्फ जनन कोशिकाओं में होता है, ठीक है। और अर्धसूत्री में विभाजन में चार अवस्थाएं होती है। अर्धसूत्री विभाजन में एक में चार अवस्थाएं होती है और होती है prophase one, metaphase one, anaphase one तथा टेलोफेज, ये चार अवस्थाएं होती हैं। इक्कीस नंबर प्रश्न है, कोशिका किस जीव की कौन सी इकाई होती है? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा सी, संरचनात्मक एवं कार्यात्मक। बाईस नंबर प्रश्न है, कोशिकाओं की सर्वप्रथम खोज रॉबर्ट हुक ने 1665 में की थी। जिस उपकरण के माध्यम से कोशिकाओं की खोज की गई थी उसे क्या कहते हैं? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा माइक्रोस्कोप, ठीक है। और तेईस नंबर जो प्रश्न है, सजीव माध्यम में कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? ठीक है, सजीव माध्यम में कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ब, एंटोनी वान ल्यू ल्यूवेनहाक, ठीक है, ब जो है एंटोनी वान ल्यूवेनहाक। इन्होंने अट्ठा सोलह सौ तिरासी ईस्वी में, में, में खोज किया था। उन्होंने बताया था कि कोशिकाओं को प्रकाश सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखा जाता है। अगला जो प्रश्न है चौबीस नंबर, वह है इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किसने की थी? तो इसका जो उत्तर होगा बी सही है, नाल एवं रस्का ने इसकी खोज की थी, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी, ठीक है। अगला जो प्रश्न है पच्चीस नंबर, वह है कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा दो प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, अ सही है, ठीक है। कोशिकाएं दो प्रकार की होती हैं, कौन कौन सी? अविकसित कोशिका और विकसित कोशिका, दो कोशिकाएं होती हैं, विकसित और अविकसित। और छब्बीस नंबर प्रश्न है, कोशिका का मुख्य मुख्य के कितने भाग होते हैं? ठीक है, तो कोशिका का जो मुख्य जो भाग होता है वह दो होते हैं। ठीक है, दो भाग होते हैं। पहला कोशिका के मुख्यतः दो भाग होते हैं, इसमें से पहला जो होता है कोशिका भित्ति या कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति से कहते हैं, और दूसरा जो होता है वो होता है जीव द्रव्य। ये दो कोशिका के प्रकार होते, दो भाग होते हैं। ठीक है, और सत्ताईस नंबर जो है, कोशिका भित्ति किसी भी कोशिका का बाह्य आवरण बनाती है और यह सिर्फ वनस्पति कोशिका में पाई जाती है। यह किसकी बनी होती है? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा बी, सही है, सेलुलोज की यह बनी होती है। ठीक है, अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, जंतु कोशिका की बाह्य झिल्ली प्लाज्मा झिल्ली कहलाती है। ठीक है, बाह्य झिल्ली जो होती है प्लाज्मा झिल्ली कहलाती है। यह किसकी बनी होती है? यह है प्रश्न कि यह किसकी बनी होती है, तो इसका जो उत्तर होगा अ, सही है, लाइपोप्रोटीन की यह बनी होती है। अगला प्रश्न है उनतीस नंबर, जीवन का भौतिक आधार किसे कहते हैं? ठीक है, ये जो है जीवन का जो भौतिक आधार है इस किसे कहते हैं, तो इसका जो उत्तर हो जाएगा डी। ठीक है, द सही है इसमें, जीव द्रव्य को भौतिक आधार कहते हैं जीवन का। ठीक है, किसी भी कोशिका के कोशिका भित्ति को छोड़कर शेष संपूर्ण भाग को जीवन द्रव्य कहलाता है और यह जीवन का भौतिक आधार है और इसे दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला भाग जो विभाजित किया है वह है कोशिका द्रव्य, तो दूसरा जो भाग विभाजित किया गया है वह केंद्रक में। ठीक है, ये दो भागों में इसको विभाजित किया गया है, कोशिका द्रव्य तथा केंद्रक में। तीस नंबर प्रश्न है, जंतु कोशिकाओं के बाहरी आवरण के बीच का भाग क्या कहलाता है और कोशिका के सभी आवश्यक अंग इसी के भाग होते हैं? तो यह क्या है? इसका उत्तर यह हो जाएगा कोशिका द्रव्य। ठीक है, कौन सा? कोशिका द्रव्य, यह सही है। केंद्रक और प्लाज्मा मेम्ब्रेन यह जंतु कोशिका का बाह्य आवरण है, के बीच का भाग कोशिका द्रव्य कोश द्रव्य कहलाता है और कोशिका के सभी आवश्यक अंग इसी भाग में पाए जाते हैं जो कि कोशिका अंगक कहलाते हैं। ठीक है, कोशिका अंगक कहलाते हैं। ये इकतीस नंबर प्रश्न है, कोशिकाओं का कंकाल तंत्र किसे कहते हैं? तो कोशिकाओं का जो कंकाल तंत्र जिसे कहते हैं उसका जो उत्तर होगा इसमें ए, अंतः प्रद्रव्यी जलिका को हम कहते हैं कंकाल तंत्र कोशिका के। यह होता है अंतः प्रद्रव्यी जलिका कोशिका का कंकाल तंत्र कहलाता है तथा इसका मुख्य कार्य कोशिकाओं का ढांचा तथा मजबूती प्रदान करना है और इस पर राइबोसोम लगे होते हैं जो प्रोटीन का संश्लेषण का कार्य करते हैं। बत्तीस नंबर प्रश्न जो है वह शरीर में भोजन का ऑक्सीकरण किसमें होता है? तो इसका जो उत्तर होगा वह माइटोकॉन्ड्रिया को, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। तो ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसे कोशिका का ऊर्जा गृह कहते हैं। इसमें भोजन का ऑक्सीकरण होता है और भोजन के ऑक्सीकरण को कोशिकीय श्वसन या अंतःश्वसन कहते हैं। भोजन के ऑक्सीकरण के फलस्वरूप ऊर्जा एटीपी के रूप में बनती है तथा संग्रहित होती है। अब तैंतीस नंबर जो प्रश्न है वह है लवक कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा वह सही है, लवक तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, इसका भी सही है। तो कौन कौन से होते हैं? पहला है लवक अवल अवर्णी लवक, दूसरा होता है वर्णी लवक और तीसरा होता है हरित लवक। ये तीन प्रकार के लवक होते हैं, अवर्णी लवक, वर्णी लवक, हरित लवक। चौंतीस नंबर प्रश्न है, भोजन का संचय करना किस लवक का कार्य होता है? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा सही है, अवर्णी लवक का, ठीक है। ये अवर्णी लवक जो होता है भोजन का संचय करने का कार्य अवर्णी लवक का होता है। यह पौधों के रंगहीन भागों में पाए जाते हैं, जैसे आलू, शकरकंद, गन्ना आदि में। और पैंतीस नंबर जो प्रश्न है वह टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है? तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ये सही है, लाइकोपीन। लाइकोपीन के कारण टमाटर का लाल रंग होता है। यह वर्णी लवक के कारण पौधों में रंगीन होते हैं, जैसे फलों एवं पुष्पों के रंगीन भाग में टमाटर का लाल रंग लाइकोपीन के कारण होता है। इसी प्रकार गाजर व मिर्च का रंग कैरोटीन के कारण, चुकंदर का विटामिन के कारण और बैंगन का रंग जैंथोसाइनिन के कारण होता है। नोट, लवक केवल वनस्पति कोशिकाओं में पाया जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।